आईए आज कथा साहित्ते में सुनिए सुबुद्रकुमारी चोहान जीत्वारा लिखी कहानी जिसका शीर्षक है हींग वाला लगभग 35 साल का एक खान आंगन में आकर रुक गया हमेशा की तरह उसकी आवाज सुनाई दी अम्मा हिंग लोगी पीट पर बंदे हुए पीपे को खोल कर उसने नीचे रख दिया और मौल सिरी के नीचे बने हुए चबुत्रे पर बैठ गया भीतर बरामदे से नौ दस वर्ष के एक बालक ने बाहर निकल कर उतर दिया अभी कुछ नहीं लेना है जाओ पर खान भला क्यों जाने लगा जरा आराम से बैठ गया और अपने साफे के छोड से हवा करता हुआ बोला अम्मा हींग ले लो अम्मा हम अपने देश चाता हैं बहुत दिनों में लोटेगा सावितरी रसोई घर से हाथ दोकर बाहर आई और बोली हींग तो बहुत सीले रखी है खान अभी पंद्रा दिन हुए नहीं तुमसे ही तुली थी वो उसी स्वर में फिर बोला हेरा हींग है मा हमको तुम्हारे हाथ की बुहनी लगती है एक ही तोला ले लो पर लो जरूर इतना कहकर फॉरन एक डिबबा सावितरी के सामने सरकाते हुए कहा तुम और कुछ मत देखो मा यह हींग एक नमबर है हम तुम्हें धोका नहीं देगा सावितरी बोली पर हींग लेकर करूँगी क्या धेर सी तो रखी है खान ने कहा कुछ भी ले लो अम्मा हम देने के लिए आया है घर में पड़ी रहेगी हम अपने देश कूँचाता है खुदा जाने कब लोटेगा और खान बिना उत्तर की परतिक्षा किये हींग तोलने लगा इस पर सावितरी के बच्चे नाराज हुए सभी बोल उठे मत लेना मा तुम कभी ना लेना जबर्दस्ती तोले जा रहा है सावितरी ने किसी की बात का उत्तर ना देकर हींग की पुडिया ले ली पूछा कितने पैसे हुए खान 35 पैसे अम्मा खान ने उत्तर दिया सावितरी ने 7 पैसे तोले के भाव से 5 तोले का दाम 35 पैसे लाकर खान को दे दिये खान सलाम करके चला गया पर बच्चों को मा की यह बात अच्छी न लगी बड़े लड़के ने कहा मा तुमने खान को वैसे ही 35 पैसे दे दिये हींकी कुछ जरूरत नहीं थी छोटा मा से चड़कर बोला दो मा 35 पैसे हमको भी दो हम बिना लिये न रहेंगे लड़की जिसकी उम्र 8 साल की थी बड़े कमभीर स्वर में बोली तुम मा से पैसा ना मांगो वो तुम्हें न देंगी उनका बेटा वही खान है सावित्री को बच्चों की बातों पर हसी आ रही थी उसने अपनी हसी दबाकर बनावटी क्रोथ से कहा चलो चलो बड़ी बातें बनाने लग गए हो खाना तयार है खाओ चोटा बोला पहले पैसे दो तुमने खान को दिये हैं सावित्री ने कहा खान ने पैसे के बदले में हींग दी है तुम क्या दोगे चोटा बोला मिट्टी देंगे सावित्री हस पड़ी अच्छा चलो पहले खाना खालो फिर मैं रुप्या तुड़वा कर तीनों को पैसे दूँगी खाना खाते खाते हिसाब लगाया तीनों में बराबर पैसे कैसे बटें चोटा कुछ कम पैसे लेने की बात पर बिगड़ पड़ा कभी नहीं मैं कम पैसे नहीं लूगा दोनों में मारपिट हो चुकी होती यदि मुन्नी थोड़े कम पैसे स्वेम लेना स्विकार ना कर लेती कई महीने भीद गए सावित्री की सब हिंग खत्म हो गई इस बीच होली आई होली के अफसर पर शहर में खासी मारपिट हो गई थी सावित्री कभी कभी सोचती हिंग वाला खान तो नहीं मार डाला गया ना जाने क्यों उस हिंग वाले खान की याद उसे प्राय आ जाया करती थी एक दिन सवेरे सवेरे सावित्री उसी मॉल सिरी के पेड़ के नीचे उत्तर मिला हिंग है हेरा हिंग और खान तब तक आंगन में सावित्री के सामने पहुच चुका था खान को देखते ही सावित्री ने कहा बहुत दिनों में आये खान हिंग तो कब की खत्म हो गई खान बोला अपने देश गया था अम्मा पर सु ही तो लोटा हूं सावित्री ने कहा यहां तो बहुत जोरों का दंगा हो गया है खान बोला सुना समझ नहीं है लड़ने वालों में सावित्री बोली खान तुम हमारे घर चले आए तुम्हें डल नहीं लगा दोनों कानों पर हात रखते हुए खान बोला ऐसी बात मत करो अम्मा बेटे को भी क्या मा से डर हुआ है जो मुझे होता और इसके बाद ही उसने अपना डिपा खोला और एक चटांग हेंग तोल कर सावित्री को दे दी रेचकारी दोनों में से किसी के पास नहीं थी खान ने कहा कि वो पैसा फिरा कर ले जाएगा सावित्री को सलाम करके वो चला गया इस बार लोग दशेरा दोने उच्षा के साथ मनाने की तयारी में थे चार बचे शाम को मा काली का जुलूस निकलने वाला था पुलिस का काफी प्रबंध था सावित्री के बच्चों ने कहा हम भी काली का जूलुस देखने जाएंगे सावित्री के पती शहर से बाहर गए थे सावित्री सौभाव से भीरू थी उसने बच्चों को पैसों का, खिलोनों का सिनेमा का ना चाने कितने प्रलोभन दिये पर बच्चे ना माने सो ना माने नौकर रामू भी जुलूस देखने का बहुत उच्सुख हो रहा था उसने कहा भेज दो नमाजी मैं अभी दिखा कर लिया आता हूँ लाचार होकर सावित्री को जुलूस देखने के लिए बच्चों को बाहर भेजना पड़ा उसने बार बार रामू को ताकेद की कि दिन रहते ही वो बच्चों को लेकर लोट आए बच्चों को भेजने के साथ ही सावित्री लोटने की प्रतिक्षा करने लगी देखते ही देखते दिन धल चला अंधेरा भी बढ़ने लगा पर बच्चे ना लोटे अब सावित्री को ना भीदर चैन था ना बाहर इतने में उसे कुछ आदमी सडक पर भागते हुए जान पड़े वो दोड़कर बाहर आई पूछा ऐसे भागे क्यों जा रहे हो जुलूस तो निकल गया ना एक आदमी बोला दंगा हो गया जी बढ़ा भारी दंगा सावित्री के हाथ पैर ठंडे पड़ गए तभी कुछ लोग तीजी से आते हुए दिखे सावित्री ने उन्हें भी रोका उन्हें भी कहा दंगा हो गया है अब सावित्री क्या करे उन्हें में से एक से कहा भाई तुम मेरे बच्चों की खबर ला दो दो लड़के हैं एक लड़की मैं तुम्हें मुह मांगा इनाम दूँगी एक देहाती ने जवाब दिया क्या हम तुम्हारे बच्चों को पेचानते हैं माजी यह कहकर वो चला गया सावित्री सोचने लगी सच तो है इतनी भीड में भला कोई मेरे बच्चों को खुझे भी कैसे पर अब वो भी करे तो क्या करे उसे रह रहकर अपने पर क्रोधा रहा था आकिर उसने बच्चों को भीजा ही क्यों वे तो बच्चे ठहरे जित्तो करते ही पर भेजना उसके हाथ की बात थी सावित्री पागल सी हो गई बच्चों की मंगल कामना के लिए उसने सभी देवी देवता मना डाले शोरगूल पढ़कर शान्त हो गया रात के साथ साथ निरवता बढ़ चली पर उसके बच्चे लोट कर ना आए सावित्री हताश हो गई और भूट भूट कर रोने लगी उसी समय उसे वही चिर परिजित स्वर सुनाई पड़ा अम्मा सावित्री दोड कर बाहर आई उसने देखा उसके तीनों बच्चे खान के साथ साकुशन लोटाएं हैं खान ने सावित्री को देखते ही कहा वक्त अच्छा नहीं है अम्मा बच्चों को ऐसी भीर भाड में पाहल ना भेजा करो बच्चे तोड कर मा से लिपट गए अभी आप सुबुद्रा कुमारी चोहांची त्वारा लिखी कहानी हींग वाला सुन रहे थे सुबुद्रा कुमारी चोहांची की अन्य कहानिया आप कथा साहित्य की प्ले लिस्ट में जाकर सुन सकते हैं कथा साहित्य में यूँ ही अपना साथ बनाए रखेगा धन्यवाद